नमस्कार दोस्तों, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी और चटपटा नाश्ता। इस नाश्ते की खास बात यह है कि इसमें ढेर सारी वेजिटेबल डाली जाती है और बिल्कुल ऑयल फ्री नाश्ता है। तो इस नाश्ते की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है, पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। ये नाश्ता बच्चों के लिए बहुत अच्छा है, काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है और आप इसे लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है एक कप सूजी और सूजी को डाल देते हैं बाउल में। आप कोई सी भी सूजी ले सकते हैं, मोटी या फिर महीन वाली। आधा कप मैंने दही ली है और दही वाले कप से ही मैंने आधा कप पानी लिया है, यानी एक कप सूजी है और आधा कप दही और आधा कप पानी है। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे क्योंकि जो सूजी है उसे फूलने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो पाँच मिनट के लिए मैं इसे ढक के इसी तरीके से छोड़ दूंगी ताकि सारी चीज़ें अच्छे से आपस में घुल मिल जाएं और सूजी थोड़ी सी फूल जाए। तो ये देखिए सूजी हमारी फूल चुकी है और ये जो बैटर है काफ़ी थिक हो चुका है। तो इसे एक बार और चला लेते हैं और अब डालते हैं हम बाकी की चीज़ें। तो एक बारीक कटा हुआ गाजर डाल दूंगी। इसके बाद डालेंगे एक बारीक कट शिमला मिर्च और एक टमाटर डाल देंगे बारीक कटा हुआ, जिसका बीज मैंने निकाल लिया है। एक खीरे को ग्रेट करके डाल दिया है मैंने। उसके बाद मैंने डाला है बारीक कटी हुई हरी मिर्च। दस से बारह करी के पत्ते हैं, इसे मैंने बारीक कट करके डाल दिया है। करी पत्ते की जगह पे आप यहाँ पे धनिया पत्ता भी बारीक कट करके डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिला लेंगे इस तरीके से। और ये देखिए बिल्कुल कलरफुल बन के तैयार होता है क्योंकि मैंने इसमें ढेर सारी वेजिटेबल का यूज़ किया है। तो यहाँ पे सारी चीज़ों को मैंने मिला लिया है और अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और उसके बाद डाल देंगे बेकिंग सोडा। तो यहाँ पे मैंने डाला है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक आधा चम्मच और यहाँ पे वन फोर्थ चम्मच बेकिंग सोडा डाल दिया है। आप बेकिंग सोडे की जगह पे इनो डाल सकते हैं और आप इनो डाल रहे हैं तो हाफ टी स्पून इनो डाल सकते हैं। इसके बाद मैं थोड़ा सा पानी डालूंगी क्योंकि जो हमारा बैटर है काफ़ी थिक हो गया है, तो थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये बिल्कुल इडली की तरह लगता है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है और आप इसे कहीं सफ़र में भी लेके जा सकते हैं। जो लोग ऑयल खाना पसंद नहीं करते हैं उनके लिए बिल्कुल परफेक्ट नाश्ता है। यहाँ पे मैंने केक टिन लिया है और इसे अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लिया है और अब हम इसमें डाल देंगे ये सारा बैटर। तो दोस्तों यहाँ पे बैटर डालने के बाद हमें अच्छे से फैला लेना है और थोड़ा सा टैप कर लेना है ताकि ये बैटर अच्छे से सेट हो जाए। अब मैंने यहाँ पे एक तरफ गैस पे रखा है पानी गर्म होने के लिए और एक बार देख लेते हैं तो पानी हमारा बहुत अच्छे से बॉयल हो चुका है, गर्म हो चुका है। तो अब इस तरीके का एक स्टैंड रखेंगे और इस पे रख देते हैं ये नाश्ता। तो ये देखिए, इसे रखने के बाद मैं इसे ढक दूँगी और ढक के आपको इसे पंद्रह मिनट तक इसी तरीके से छोड़ देना है। तो यहाँ पे गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे, पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। पर इस बात का ध्यान दीजिएगा कि आपने जो इसमें पानी डाला है तो दो गिलास पानी डालिएगा ताकि ये जले ना। यहाँ पे पंद्रह मिनट के बाद मैं इसे चेक कर लेती हूँ और ये देखिए, बहुत ही अच्छा कलर आया है और बहुत ही अच्छा पक के पंद्रह मिनट के बाद तैयार हुआ है। एक नाइफ़ लेंगे और इस तरीके से डाल के देख लेंगे। नाइफ़ आपका बिल्कुल क्लीन निकला है। ये रेसिपी है जो परफेक्ट बन के तैयार हुई है और बहुत अच्छे से पक चुकी है। मैं इसे उतार लूँगी और इसे पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे। इसे ठंडा होने के बाद ही आपको कट करना है तो साइडों से इस तरीके से एक बार नाइफ से कर लेंगे ताकि ये साइडें छोड़ दे। वैसे ये साइडें बहुत अच्छे से छोड़ देता है क्योंकि हमने इसमें ऑयल लगाया है। इसे पलट लेंगे प्लेट पर, थोड़ा सा थपथपा देंगे और ये देखिए एकदम इस बहुत ही स्पॉन्जी बन के तैयार हुआ है। अब हम इसे फटाफट कर कर लेते हैं। आप इसे पूरी तरीके से ठंडा होने के बाद ही कट करिएगा, नहीं तो ये टूट सकता है। तो यहाँ पे देखिए सेप आप अपने मन मुताबिक रख सकते हैं, छोटे-छोटे पीस में कट कर सकते हैं या फिर बड़े पीसों में कट कर सकते हैं, जैसा आप चाहें वैसा कट कर सकते हैं। ये देखिए वेजिटेबल से भरा हुआ एकदम लाजवाब नाश्ता है। आप इसे हल्का सा ऑयल डाल के दोनों तरफ से फ्राई कर सकते हैं, पर मैं आज इसे फ्राई नहीं करने वाली हूँ, ऐसे ही इंजॉय करेंगे क्योंकि ये बिल्कुल इडली के टेस्ट में लगता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने सर्व कर लिया है इसे, एकदम फूला फूला स्पॉन्जी बन के तैयार हुआ है। और मैंने सर्व किया है पीनट चटनी और टोमेटो केचप के साथ। आप इसे ग्रीन वाली चटनी के साथ भी खा सकते हैं, जो चटनी आपको पसंद आए उसके साथ इसे खा सकते हैं। तो मेरी ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करिएगा, आप सबको बहुत पसंद आएगी। बनाना भी बहुत आसान है। और मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और बेल आइकन बिल्कुल दबाना ना भूलिएगा, क्योंकि आप बेल आइकन दबाते हैं तो जब भी मैं कोई नई रेसिपी डालूंगी आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। मिलते हैं नई रेसिपी में। बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।